जादी हुई पूर्वी पश्चमी धुरी जानाने को मर्दाने से अलग करती थी उत्तरी रक्षणी धुरी और पूर्वी पश्चमी धुरी दीवाने आव में एक दूसरे को परस पर विभाजन करती थी उत्तनी दक्षणी दूरी शाही भावनों को सावजन एक स्थारों से अलग भी करती थी कहा जाता है कि केले में शाही घारानी के लिए काई बाजार थे इन मैसे सबसे आदिशान था शत्ता बाजार पुआन U नौबत गुटल हुए टीवान के धर्पार प्रवेषि किया असा हicate पे ciudए शायाट हमझे सकती उनमा है क् वाल दीवाने आप से आगे फेले के सभी हिस्सों में शाही परिबात के अलावा किसी का भी प्रभीश्मर्चित था बाग, प्रशासनि भावन, निवास और मनोरजन के तक्ष इन सब में शाही घराने के ही लोग जा सकते थे दीवाने आप के ठीप पीछे प्रंग महल था यहां शहिंचाह और शाही बर्गार रिद्ट और संगीन की मैफलों का आनन्द लेते थे रंग महल के बाई और खास महल था जो बाद्शाह के इंदेजी आराम खुलाखाग का महल था इसके आगे दीवाने खास था यहां शहिंचाह अपने मंत्रियों से दर्बार के मामलों पर बना हश्किया करते थे और यहीं था हिंदोस्तान का प्रसंद सिंहासन तखत ताउस सिंहासन के चत्व पर दो मोर पक्षियों के बीन चड़ा था दुनिया का सबसे नायाब हीरा और तखत ताउस की शाह कोहे लूँ बाच्चाह के निवास के बगल में खुमसुना धामाँ था जो खास शाही परिवार के आद्मियों के लिए था पूरे लाल के ले के खुबसूरत भावणों में और साथ ही हाया बख्षबाद मेहताबाद सावन भादों और मुम्ताज महल में यमना का बेहतनी पानी नहरे भारिष्ट यस्वार की धारा में बैठता था दूसर वर्शों कर लाल के ले कही आध्रमणों का सामना किया और मुक्लिया संतनात और पूरे हिंदुस्तान का दिल बनकर मस्बूर्थ खांग रहा लेकिन 1857 में अंग्रेजों ने आजादी की पहली लड़ाई के जवाब में के ले पर धावा बुल दिया किले की लगभग 80 पिसदी इमारतों को नश्ट कर दिया गया और उनकी जड़ादे भी अंग्रेजों की पैरतों ने आखरकार 15 अगर्स 1927 को आजादी की पहली लड़ाई के लगभग 100 साल बार भारत स्वतंद्र हुआ इसा एक अज़क अफ़ा पर लाग दिली की प्राजीर से तेश के प्राथान बंत्री ने पहली बार भारतिये दिरंगा पहराया अज़का अफ़ा साँ हमारे देश की एक अफ़रदी कि पंगर यह मां पिला कर दिवसे काड़ा है अज़किया तो आए झाल झाल झाल